नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम 2005 rti act 2005 के तहत यदि सूचना आयोग में सूचना आयुक्त द्वारा ठीक से कार्रवाई नहीं की जाती है तथा लोक सूचना पदाधिकारी को बचाने का कार्य किया जाता है, पक्षपात किया जाता है, तो इसकी शिकायत हाई कोर्ट से भी किया जा सकता है। मैंने एक शिकायत पटना हाई कोर्ट में सूचना आयोग के खिलाफ दायर किया था, जिसके बारे में यह जानकारी मुझे पटना हाई कोर्ट से दी गई है। आप लोग लगातार इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए अवश्य देखेंगे। जो पहली बार देख रहे हैं, जो अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा एक लाइक अवश्य करेंगे तथा इसे इतना शेयर करें कि हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके कि सूचना आयोग के खिलाफ आरटीआई में यदि धांधली की जाती है, पक्षपात किया जाता है, लोक सूचना पदाधिकारी पीआईओ का बचाने का कार्य किया जाता है, तो उसकी शिकायत अपने अपने राज्य के हाई कोर्ट से भी किया जा सकता है। चलिए इसे पूरा अवश्य देखेंगे। यह मैंने एक शिकायत पटना हाई कोर्ट से की थी, जिसका लेटर आज ही मुझे मिला है। यह high court legal service committee Patna के माध्यम से मैंने शिकायत किया था, उसी के माध्यम से यह लेटर मुझे रजिस्ट्रार कम सेक्रेटरी के माध्यम से यह मुझे भेजा गया है, जिसकी कॉपी एक the state chief information commission Bihar Patna को भी भेजा गया है। आप लोग देखें, टू लिखा हुआ है, the state chief information commission Bihar Patna, subject grievance of mister Praveen Kumar Sharma, यह मेरा नाम है, ग्रीवांस शिकायत हुआ। Sir, I am enclosing herewith a copy of applicants received from Mister Praveen Kumar Sharma, son of Shri Vishweshwar Prasad Sharma, residence of village Raghavpur Tikar, Nurpur, Nathnagar, Bhagalpur 812006, and request you to look into the matter with regard to his grievance. This is for your kind information and needful. Your faithfully, Registrar cum Secretary, Patna High Court Legal Service Committee. यह मेमो नंबर इतना, डेट 24/12/22 के माध्यम से मुझे यह प्रतिलिपि भेजी गई थी, जिसकी जानकारी मुझे आज रजिस्टर डाक के माध्यम से दी गई। इसलिए आप लोगों को भी मैं निवेदन पूर्वक कहना चाहता हूँ कि यदि किसी भी तरह का सूचना आयोग में कोई शिकायत हो तो इसकी शिकायत आप हाई कोर्ट में अवश्य करें। जय हिंद।